हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो इस WhatsApp नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक कंप्लीटली स्क्वायरिश शेप में नजर आ रही है। कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट करती है काफी हार्ड वर्किंग नेचर को। और अगर देखा जाए इनकी फिंगर्स को तो काफी थिक है और आगे से थोड़ी सी पॉइंटेड होती हुई फिंगर्स नजर आ रही हैं। मीडियम साइज है फिंगर्स और आगे से इस तरह से पॉइंटेड होना फिंगर्स का इंडिकेट करता है ऐसे व्यक्ति थोड़े एनालिटिक टाइप के होते हैं। कोई भी काम शुरू करने से पहले उसकी पूरी तरह से जांच पड़ताल करना, प्रोज एंड कॉन्स चेक करना इनकी हैबिट रह सकती है। ओवरऑल अगर फिंगर्स के आप बेस फैलेंजेस को देखें, यह जो फैलेंजेस हैं बहुत थिक हैं, जिसकी वजह से काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना रहेगा। फिंगर्स के बीच में अगर गैप्स को देखा जाए तो काफी सारे गैप्स नजर आ रहे हैं इस तरह के, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट नेचर के होते हैं। किसी के अंडर काम कर पाना इनके लिए काफी मुश्किल होता है। और खास तौर पर सूर्य और बुध फिंगर के बीच में जब गैप रहता है तो ऐसे व्यक्ति थोड़े से हठी यानी कि जिद्दी स्वभाव के भी होते हैं। फिंगर्स के ऊपर खड़ी रेखाओं को अगर देखा जाए तो आपको क्लोजअप में दिखाना चाहूंगा, काफी सारी खड़ी रेखाएं इनके सभी फैलेंजेस के ऊपर, ऐसी रेखाएं आप देख सकते हैं लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही हैं, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफी दोस्ताना नेचर के यानी कि फ्रेंडली नेचर के भी होते हैं। ओवरऑल फिंगर्स मीडियम साइज है यहाँ पर, जिसकी वजह से थोड़ी जल्दबाज पर्सनैलिटी रह सकती है। और अगर पर्टिकुलर फिंगर्स की लेंथ को देखा जाए तो गुरु फिंगर और सूर्य फिंगर की लंबाई में ज्यादा डिफरेंस नहीं है। सूर्य फिंगर थोड़ी ज्यादा लंबी है, जिसकी वजह से काफी क्रिएटिव माइंडेड पर्सनैलिटी रहेगी। और इनकी बृहस्पति फिंगर की लंबाई भी यहाँ पर कम नहीं है। अगर देखा जाए तो मीडियम साइज्ड फिंगर है और लीडरशिप क्वालिटीज भी इस वजह से बहुत ज्यादा नहीं रहेंगी, मीडियम लीडरशिप क्वालिटीज इनके भीतर रहने वाली हैं। लेकिन शनि फिंगर काफी अच्छी है, बिल्कुल स्ट्रेट और काफी थिक शनि फिंगर जो इन्हें काफी ज्यादा हार्ड वर्किंग नेचर का इंसान बना रही हैं। और अगर देखा जाए इनकी मरकरी फिंगर को आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर की लंबाई यहाँ पर काफी अच्छी है और मरकरी फिंगर बिल्कुल भी लो सेट यहाँ पर नहीं हो पा रही, बिल्कुल अच्छी पोजीशन में मरकरी फिंगर काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स इनको देने वाली है। ऐसे व्यक्ति थोड़े एक्सट्रोवर्ट टाइप की नेचर के होते हैं जिनकी मरकरी फिंगर हाई सेट हो, लंबाई में अच्छी हो और थोड़ी सी हटकर हो, यानी कि जो सूर्य फिंगर है उससे थोड़ी सी हटकर हो। ऐसे व्यक्ति थोड़े से जिद्दी, थोड़े से हठी और थोड़े से एक्सट्रोवर्ट टाइप की नेचर वाले रहते हैं। ओवरऑल बिजनेस स्किल्स भी ऐसे व्यक्ति के काफी अच्छे रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद इनकी सभी रेखाओं को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जो देख सकते हैं बिल्कुल एक सीधी लाइन बन रही है, बिल्कुल भी गोलाई इस लाइन में नहीं आ रही, जो इंडिकेट करती है कि सभी माउंट्स को यहाँ पर बहुत अच्छी स्पेस मिलती हुई दिखाई दे रही है। अगर देखा जाए इनके मरकरी माउंट को, तो मरकरी माउंट को काफी अच्छी स्पेस मिल रही है। ऐसे व्यक्ति कुशल बिजनेसमैन बन सकते हैं जिनका मरकरी माउंट स्ट्रांग हो और साथ ही साथ अगर मरकरी रेखा भी हथेली में मौजूद हो तो सोने पे सुहागे वाली बात हो जाती है। मरकरी रेखा यहाँ पर मौजूद जरूर है लेकिन बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं। और अगर देखा जाए मरकरी रेखा को तो यहाँ पर कुछ इस तरह की मरकरी रेखा जो थोड़ी सी ब्रोकन और ओवरलैप्ड है, इसकी वजह से बिजनेस एक्यूमेन को स्ट्रेंथ तो मिलेगी लेकिन बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ नहीं, क्योंकि यह रेखा यहाँ पर ओवरलैप्ड है। और इस तरह की ओवरलैप्ड लाइन होने की वजह से ऐसे व्यक्ति को डाइजेशन से संबंधित दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता है, क्योंकि यही रेखा हेल्थ लाइन भी कहलाती है। और इसी रेखा की वजह से मनी ट्रायंगल भी क्रिएट होता है। और अगर यहाँ पर मनी ट्रायंगल की सिचुएशन को देखें तो आप देख सकते हैं यह जो लाइन है नीचे से ऊपर की तरफ चलने वाली, यह भाग्य रेखा है, यह यहाँ पर ओवरलैप हो रही है और यह माइंड लाइन है और यह मरकरी लाइन है, मरकरी लाइन भी यहाँ पर ओवरलैप हो रही है। तो मनी ट्रायंगल पूरी तरह से बंद नहीं हो पा रहा। अगर अभी की सिचुएशन को देखें तो इनकम इनकी अच्छी रहेगी, लेकिन रुकना पैसे का थोड़ा सा इनके लिए मुश्किल रह सकता है, क्योंकि धन आएगा भी और खर्चों में चला भी जाएगा, क्योंकि इस तरह की स्थितियां इनके मनी ट्रायंगल की पोजीशन को देखकर मैं यहाँ पर लगा सकता हूँ। और अगर यह मनी ट्रायंगल बंद हो जाता है, हमारी जो रेखाएं हैं यह एवर चेंजिंग है, अगर कल को यह मनी ट्रायंगल इस तरह से कुछ रेखाएं जुड़ जाती हैं और उस इस तरह से यह कंप्लीटली बंद हो जाता है तो यह अपने पास काफी अच्छा धन एकत्रित करने के काबिल हो जाएंगे। चलिए आगे देखते हैं सूर्य माउंट को। यहाँ पर आप देख सकते हैं सूर्य माउंट अच्छा नजर आ रहा है, सूर्य रेखा भी, सूर्य फिंगर भी हमने देखी थी, काफी अच्छी है इनकी, लेकिन सूर्य रेखा बहुत लंबाई में नहीं है। कुछ इस तरह की सूर्य रेखा, बहुत ही शॉर्ट साइज सूर्य रेखा है। अगर कोई लंबी सूर्य रेखा हाथ में मौजूद हो, एज एन एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर ड्रॉ करके दिखाता हूँ।
अगर कुछ इस तरह की किसी के हाथ में सूर्य रेखा हो तब व्यक्ति को बहुत फेम मिलता है, छोटी एज से ही व्यक्ति को फेम मिलना शुरू हो जाता है। लेकिन यहाँ पर मीडियम साइज्ड सूर्य रेखा है इस तरह की, जिस वजह से जो फेम है ऐसा फेम ओल्ड एज में मिलता है। और यहाँ पर भी एक सूर्य रेखा और जो शनि के साथ मिलती हुई नजर आ रही है। इस तरह की शॉर्ट साइज की रेखाएँ व्यक्ति को ओल्ड एज में काफी अच्छी रिकॉग्निशन दिलवाती हैं, जो इन्हें भी लगभग अगर देखा जाए तो 55 के आसपास की एज के बाद मिलने की संभावना है। शनि माउंट को देखा जाए, शनि माउंट यहाँ पर बिल्कुल फ्लैट नजर आ रहा है। शनि माउंट बहुत ज्यादा उभरा हुआ नहीं है। शनि रेखा अगर देखा जाए तो मौजूद है। शनि माउंट का फ्लैट होना व्यक्ति से मेहनत करवाता है। ऐसे व्यक्ति मेहनती होते भी हैं। अगर शनि रेखा को हम देखें तो काफी अच्छी और लंबी शनि रेखा, लेकिन बीच में कुछ ब्रेक्स आ रही हैं। यहाँ से ये शनि रेखा शुरू हो रही है और आगे चलकर यह शनि रेखा थोड़ी सी कमजोर पड़ रही है। यहाँ से कुछ इस तरह से यह शनि रेखा, उसके बाद यह रेखा आगे इस तरह से और बढ़ती बढ़ती यह रेखा कंप्लीटली शनि माउंट तक पहुँच रही है। लेकिन अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको नजर आएगा तीन से चार जगहों पर यह रेखा ओवरलैप या ब्रेक शो कर रही है। तो इन ब्रेक्स का मीनिंग क्या होता है कि जिन जिन एजेस में अप्रोक्सीमेट इन एजेस में हम इसको देखते हैं, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं 27 के अराउंड एज, यहाँ पर मैं एरो बना रहा हूँ। यहाँ पर अगर देखा जाए तो 56 के अराउंड एज, और यहाँ पर अगर देखा जाए तो 22 के अराउंड एज। इन एजेस में व्यक्ति को मुश्किलों का सामना करना पड़ता है, प्रोफेशन में चेंजेस आती हैं और यहाँ ऐसा व्यक्ति अपने प्रोफेशन को चेंज करता है। अगर एक सीधी और लंबी रेखा हो तो व्यक्ति की इनकम में दिक्कतें नहीं आती, लेकिन अगर रेखा मौजूद हो, थोड़ी सी ब्रेक्स हो, तो थोड़े अप्स एंड डाउन्स लाइफ में आ जाते हैं। लेकिन इस रेखा का होना अपने आप में बहुत अच्छा योग होता है। जिनके हाथ में ये रेखा बिल्कुल नहीं होती उन्हें तो बहुत ज्यादा कठिन मेहनत करनी पड़ती है लाइफ में, लेकिन जिनके हाथ में ये रेखा होती है उन्हें बेशक थोड़े से अप्स एंड डाउन्स लाइफ में आए, लेकिन अच्छे फल भी इस रेखा के मिलते हैं। अब बात करते हैं इनकी, इनके जो माउंट है, गुरु माउंट की। गुरु माउंट यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी उभरा हुआ गुरु माउंट है और कुछ आड़ी रेखाएँ इस माउंट के ऊपर नजर आ रही हैं। इस तरह की आड़ी रेखाएँ, यह रेखाएँ क्या इंडिकेट करती हैं? मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम को। जितनी ज्यादा आड़ी रेखाएँ इस माउंट के ऊपर होती हैं उतने ज्यादा इनकम के सोर्सेज व्यक्ति के लाइफ में हो सकते हैं। लेकिन यह रेखाएँ सिंपैथेटिक नेचर को भी इंडिकेट करती हैं। अगर यह रेखाएँ लंबी हों तो व्यक्ति बहुत ज्यादा सिंपैथेटिक होता है। लंबी इन द सेंस, अगर कुछ इस तरह से यह लंबी लंबी रेखाएँ हाथ में मौजूद हों तो यहाँ पर सिंपैथेटिक पर्सनैलिटी रहेगी, धार्मिक नेचर रहेगी, जिसका रीजन इस माउंट का अपने आप ही उभरा हुआ होना है। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। और साथ ही साथ अगर यहाँ पर इनका बुद्धा उदाजाई का चिन्ह देखा जाए तो वो भी यहाँ पर बन रहा है, थोड़ा सा खुला है लेकिन बन रहा है। इसकी वजह से सिक्स सेंस भी ऐसे व्यक्ति की काफ़ी अच्छी होती है और काफ़ी स्पिरिचुअल टाइप की नेचर और फैमिली का सुख मिलता है ऐसे व्यक्ति को जिनका गुरु माउंट उभरा हुआ हो। आगे देख सकते हैं इनकी मेजर लाइंस को। हार्ट लाइन आप अगर देखें तो काफ़ी अच्छे कर्व में है और इस तरह की हार्ट की लाइन जो लगभग एक परफेक्ट प्लेस तक पहुँच रही है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति केयरिंग नेचर के होते हैं। थोड़ी सी इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की रहती है। हार्ट लाइन से नीचे की तरफ़ ऐसी रेखाओं का चलना हार्ट की हेल्थ के लिए और इमोशंस के लिए अच्छा नहीं माना जाता। अगर इस तरह की रेखाएँ हार्ट लाइन पे मौजूद हों तो व्यक्ति को अपनी हार्ट की हेल्थ का भी काफ़ी ध्यान रखना चाहिए। जैसे यहाँ पर या फिफ्टीज की एज के बाद 55 के अराउंड की एज के बाद कुछ ऐसी रेखाएँ जो थोड़ी बहुत दिक्कत इन्हें ब्लड प्रेशर से रिलेटेड या हार्ट से संबंधित कोई दिक्कत देने में सक्षम है तो इन्हें थोड़ी सी केयर अपनी हार्ट की हेल्थ की भी ओल्ड एज में चलकर करनी चाहिए। अदरवाइज़ कोई मेजर प्रॉब्लम हार्ट की लाइन से नज़र नहीं आ रही तो आगे देखते हैं इनकी लाइन ऑफ़ माइंड को। माइंड की लाइन यहाँ पर काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है, बिल्कुल सीधी माइंड की लाइन और यहाँ पर एक अच्छा मनी ट्रायंगल भी क्रिएट कर रही है। बेशक थोड़ा सा खुला हुआ मनी ट्रायंगल है, लेकिन फिर भी उसकी फॉर्मेशन यहाँ पर इन्हें अच्छे रिजल्ट्स देगी। लंबी माइंड की लाइन का होना मेमोरी को शार्प करता है, ऐसे व्यक्ति की मेमोरी काफ़ी तेज रहती है और इसी तरह की माइंड लाइन होनी भी चाहिए जो धन के लिए अच्छी मानी जाती है। अगर माइंड की लाइन ज़्यादा झुकी हुई हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा कल्पनाशील हो जाता है और जिस तरह से माइंड की लाइन यहाँ पर नज़र आ रही है तो बहुत अच्छे रिज़ल्ट देने वाली इनकी यह मस्तिष्क रेखा मैं कह सकता हूँ। आगे देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ़ लाइफ को। लाइफ की लाइन यहाँ पर काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है, काफ़ी अच्छी लंबाई में है, जिसकी वजह से जो इनकी एज रहने वाली है 85 के आसपास की एज आप देख सकते हैं यहाँ से यह रेखा शुरू होती हुई और लगभग हथेली के बिल्कुल नीचे तक 85 से 90 तक की एज होने की संभावना भी यहाँ पर यह रेखा शो करती है। और इस रेखा से ऊपर की तरफ़ चलने वाली रेखाएँ, जैसे यह रेखाएँ आप देख सकते हैं, इस रेखा से निकलकर ऊपर की तरफ़ चलती हैं। इन रेखाओं को कहा जाता है प्रोग्रेस लाइंस। ऐसी प्रोग्रेस लाइंस जिनके भी हाथ के ऊपर मौजूद होती हैं, ऐसे व्यक्ति बहुत भाग्यशाली रहते हैं, खास तौर पर प्रोग्रेस के मामले में। ऐसी रेखाएँ व्यक्ति को समय समय पर तरक्की करवाती हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर यह तरक्की जो 40 के आसपास की एज से इंडिकेट हो रही है, 40 के आसपास की एज से इनकी तरक्की और बड़ी डिजायर्स पूरी होनी शुरू होंगी और अगर देखा जाए तो 60 की एज तक लगातार यह तरक्की को दर्शाती हुई इनकी प्रोग्रेस लाइंस यहाँ पर नजर आ रही हैं। आगे आप देख सकते हैं इनके शुक्र माउंट को। शुक्र माउंट के ऊपर कुछ वरी लाइंस मौजूद है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। इन रेखाओं की वजह से थोड़ी सी मैरिड लाइफ में दिक्कत आ सकती है। अदरवाइज़ एक उभरा हुआ शुक्र माउंट है, जिस वजह से लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाएँ इनको मिल जाएँगी। अगर हम चंद्र माउंट को देखें तो चंद्र माउंट भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा इनका नज़र आ रहा है। मुझे कोई भी नेगेटिव चिन्ह इनके चंद्र माउंट के ऊपर नज़र नहीं आ रहा। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।